नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से Topper Phoenix यूट्यूब चैनल में। जी हां दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं यूपी पुलिस से संबंधित 2018 की दोनों वैकेंसियों के बारे में। अगर दोस्तों आप इकतालीस पाँच सौ बीस के जो खाली पद हैं 5000 के समथिंग, उनमें अगर आप वेट कर रहे हैं तो दोस्तों ये वीडियो आज पूरी देखिएगा। और अगर आप दोस्तों उनचास पाँच सौ अड़सठ के सेकंड बैच का वेट कर रहे हैं तो ये वीडियो दोस्तों आप सभी को खुश करने वाला है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को लास्ट तक वॉच करते रहना। आज मैं आप सभी को विद प्रूफ दोस्तों आपको दिखाने वाला हूं। आप सभी जितने भी अभ्यर्थी हैं एक साथ ट्रेनिंग पर जाएंगे, ठीक है। याचिका थी दोस्तों, उस पर सुनवाई हुई है और उसकी मैं विद प्रूफ दोस्तों आपको आज पूरी डिटेल के साथ जानकारी देने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें और साथ ही Topper Phoenix यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें, जिससे यूपी पुलिस से संबंधित कोई भी जानकारी आए आप सभी को विद डिटेल के साथ मिल जाए। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहां पर आपको एक आर्टिकल की कटिंग दिख रही होगी, बिल्कुल ऑथेंटिक कटिंग है और कौन से न्यूज़पेपर की है तो दोस्तों वीडियो को अंत तक वॉच करते रहना। आप सभी को मैं पेज नंबर विद कौन सा न्यूज़पेपर है सभी की जानकारी अच्छे से दूंगा, पहले आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है। दोस्तों यह आर्टिकल मिल जाएगा आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, मैं उसमें इस आर्टिकल को शेयर कर दूंगा। यहाँ पर दोस्तों देखिए क्या लिखा हुआ है, चयनित को प्रशिक्षण के लिए न भेजने पर मांगी जानकारी। प्रयागराज की यह खबर है दोस्तों। और यहाँ पर देखिए इलाहाबाद हाईकोर्ट ने 2018 की पुलिस भर्ती में चयनित अभ्यर्थियों को प्रशिक्षण के लिए न भेजने को लेकर दाखिल याचिका पर राज्य सरकार व भर्ती बोर्ड से जानकारी मांगी है। कोर्ट ने पूछा है कि भानु प्रताप राजपूत केस के फैसले के आधार पर यह याचिका भी स्वीकार कर ली जाए। यहां पर दोस्तों देखिए याचिका की सुनवाई 17 दिसंबर को होगी। यह आदेश न्यायमूर्ति अजीत कुमार ने धर्मराज की याचिका पर अधिवक्ता डीसी द्विवेदी को सुनकर दिया है। तो यहां पर दोस्तों आप सभी को बड़ी खबर आज के इस न्यूज़पेपर में आई है, जिसमें यह बताया है कि जो 2018 की वैकेंसियां हैं वो क्यों नहीं भरी जा रही हैं, ठीक है। और इस पर दोस्तों अच्छे से पूरी जानकारी यहां पर दी गई है कि इसकी जो सुनवाई होगी वो 17 दिसंबर को होगी, 17 दिसंबर यानी कल। और दोस्तों आपको बता दें कि ये बिल्कुल फाइनल सुनवाई होगी, यहां पर आप सभी को सब कुछ क्लियर होने वाला है। इससे पहले दोस्तों हमने क्या बताया था कि आपकी जो इससे पहले इकतालीस पाँच सौ बीस की जो वैकेंसी है उसमें जो 5000 के समथिंग पद हैं उन्हें लेकर भी एक बड़ा डिसीजन आया था, जिसमें उनचास पाँच सौ अड़सठ नौ हज़ार सात अभ्यर्थियों ने जो अपनी याचिका डाली थी, उन दोनों याचिकाओं को दोस्तों इकतालीस पाँच सौ बीस और उनचास पाँच सौ अड़सठ दोनों को दोस्तों एक जगह इन्होंने ऐड कर दिया था। और ये बोला था कि ये दोनों याचिका जो है वो एक ही मुद्दे पर हैं, तो हमें अलग-अलग फैसले की जरूरत नहीं है। और उन दोनों को फाइनल डेट दी गई थी, कब दी गई थी दोस्तों, 12 जनवरी। तो ये समझ लीजिए दोस्तों बारह जनवरी को दोस्तों वो वैकेंसी क्लियर हो जाएगी, ठीक है, उसकी सीटें बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी इकतालीस पाँच सौ बीस की। और दोस्तों सत्रह दिसंबर को ये क्लियर हो जाएगा कि जो सेकंड बैच है उसके बारे में क्या होने वाला है। तो ये समझ लीजिए आप सभी बिल्कुल जीत की तरफ बढ़ रहे हैं, टेंशन बिल्कुल मत लीजिए। मैं आपको जो बोल रहा हूं दोस्तों वैसा ही होगा। आप सभी सभी अभ्यर्थी जितने भी हैं एक साथ जाएंगे, बिल्कुल बेफिक्र रहिए। बस आपको करना क्या है दोस्तों, आपको जो अपने बेसिक लेवल पर काम करना है वो आपको दोस्तों छोड़ना नहीं है। मतलब दोस्तों हमने आपको बताया था कि आपके जो मंडल के विधायक हैं, जितने भी अभ्यर्थी आप उस मंडल से आते हैं उनचास पाँच सौ अड़सठ के, सभी एक साथ जाइए और उनसे जाके मिलिए, उन्हें अपना ज्ञापन सौंपिए, ठीक है। सभी मंडलों के सभी अभ्यर्थियों को अपने अपने विधायक से मिलना है और उन्हें ज्ञापन सौंपना है। तो ये भी दोस्तों आज मोस्ट इंपोर्टेंट रोल अदा करेगा। और बाकी तो यहाँ पर आप सभी को क्लियर होने वाला है, आप टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, ये इतना काम करिए जो हमने बताया था। तो दोस्तों आपको बता दें ये आपको आर्टिकल मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से जाकर दोस्तों इसे डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी दोस्तों यहां से कोई भी जानकारी आएगी आपको डिटेल के साथ अच्छे से बताया जाएगा। तो दोस्तों बिल्कुल टेंशन फ्री रहिए, एकदम मस्त रहिए, बस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। और साथ ही दोस्तों हमारे चैनल को Topper Phoenix यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे दोस्तों यूपी पुलिस से संबंधित कोई भी जानकारी आए आप सभी को सबसे पहले मिल जाए और सबसे सटीक मिल जाए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। Thanks for watching, bye bye.